देखिए मुझे ये समझ में आ रहा है कि मैं ट्यूटोमर्स को बता रहा हूं, लेकिन अभी मैं सिर्फ कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन को देखूंगा क्योंकि इसमें सबसे ज्यादा देखने को मेरे को मिलेगी। तो पहले मैं नाइट्रोजन पे बाद में आऊंगा, पहले ये देखूंगा कार्बन डबल बॉन्ड कहाँ आ सकता है, समझ में आ रहा है, फिर उसके बाद देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल ये हमारे लिए आ गया एग्जाम्पल नॉर्मल एल्डिहाइड और कीटोन। दूसरा केस यानी सेकेंड एग्जाम्पल, नॉर्मल की जगह हम क्या ले लेते हैं, cyclic, cyclic aldehyde and ketone. In cyclic aldehyde, cyclic aldehyde और कीटोन, ये इन यहां आएगा, इन नॉर्मल एल्डिहाइड और कीटोन, ठीक है। यहां पर साइक्लिक एल्डिहाइड और कीटोन में यहां थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा हमें, जैसे बहुत ध्यान से देखते जाओ आप, अल्फा हाइड्रोजन ये इधर का ले या इधर का ले एक ही बात है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, समझ में आ रही है बात। अब, अब क्या करेगा, मुझे लगा इधर से ले लेगा, मुझे लगा ऐसे ले लेगा, सही है, मुझे ऐसा लगा। ये इसलिए गलत है क्योंकि स्मॉल रिंग में आपको कौन सा हाइब्रिडाइजेशन देखने को मिल गया, पांच वैलेंसी, बाप रे, वैसे भी यहां ज्यादा हो रही थी कुछ, यहां मेरे को ऐसे लगाना चाहिए था। अब समझना, पांच तो वैलेंसी हो ही नहीं सकती थी। अब देखते हैं, पहले मेरे को ऐसा देखने को मिल गया, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पांच, जब इसके पास है ही नहीं तो इधर तो दे ही नहीं सकता, तो क्या इधर हो सकता है? नहीं, बोलो हाँ या ना। क्या इधर हो सकता है? इसको समझते हैं, हाँ ये हो सकता था। कुछ समझ में आ रहा है? अच्छा बात है। तो ये हो सकता है, ये नहीं हो सकता था इस तरफ कि आप ऐसे बना देते, यहाँ अल्फा हाइड्रोजन है ही नहीं, इस तरफ ला नहीं सकते आप। एक और जो मैं वास्तव में समझाना चाहता हूं वो ये है, अगर ये होता कंपाउंड, मेरा एग्जांपल ये होना चाहिए था, तो आप बड़े प्यार से कह देते सर हम ऐसे बना देते हैं, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है, ये लो। ये था वो एग्जांपल जो मैं लेना चाह रहा था, लेकिन sp hybridization not exist क्यों नहीं कर सकता भाई? Sp hybridized, sp hybridized linear हो जाएगा और साइकिल में लीनियर पॉसिबल नहीं है, linear is not possible. sp hybridize यानी कि लीनियर इज नॉट पॉसिबल, तो हो सकता है क्या ये? नहीं हो सकता। तो इधर से सोचते हैं अपन, एक काम कर, इसको बोल देते हैं ऐसे कर ले, ये पॉसिबल है? हाँ ये पॉसिबल है, बिल्कुल ये पॉसिबल है, करते जाओ। एक और देखते हैं, ये है। अब देखते हैं अपन क्या करेंगे भाई इस जगह। इधर अल्फा हाइड्रोजन है लेकिन ये अच्छा नहीं है, बेकार आदमी है, प्राउड डी है, मूवमेंट नहीं करेगा। तो जब अल्फा हाइड्रोजन नहीं कर सकता तो बीटा तो कर ही नहीं सकता, तो फिर हम किसके पास जाएंगे? गामा के पास। क्या ये कर जाएगा? हाँ ये कर जाएगा। मैकेनिज्म के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या चार्ज आएगा? माइनस, वो इधर जाएगा, फिर ये इधर जाएगा। तो अगर आप इससे देखोगे तो इसका ट्यूटोमर जो आपका बनेगा वो इस तरह का बनेगा, फिनोल। कैसे देखते हैं मैकेनिज्म। आपने ये लिया, OH इसको अटैक करेगा, यहां दो दो हैं, एक को ले लेगा, माइनस, समझ में आ रही है? ये इधर गया, ये इधर गया, ये यहां आया, ये माइनस यहां आ जाएगा, डबल बॉन्ड यहां आ जाएगा। सही है ना? समझ में आ रही है गणित? अभी तक तो डबल बॉन्ड ही था, सॉरी। ये इधर जाएगा, ये इधर जाएगा, पाई बॉन्ड का मूवमेंट होगा, ये O माइनस आ गया, सही है ना? ये इधर गया, ये इस तरफ गया। अब क्या हो जाएगा? H2O का H इस तरफ अटैक करेगा, OH वापस अपने काम पे निकल जाएगा जैसे आया था।
तो मैंने क्या सिखाया इस कहानी में, यही सिखाया कि या तो अल्फा या सीधा फिर गामा, लेकिन गामा तभी आएगा जब अल्फा और बीटा के बीच में पाई हो, क्योंकि वो मूवमेंट करेगा, उसे लिंक मिलेगा। ठीक है, तो आपके दिमाग में क्या आ रहा है, लिखने वाला पॉइंट क्या आ रहा है, अल्फा आएगा या फिर गामा, लेकिन गामा कब आएगा, जब अल्फा बीटा के बीच में डबल बॉन्ड हो, अल्फा या फिर गामा। गामा तब आएगा जब अल्फा बीटा के बीच पाई बॉन्ड हो, मल्टीपल बॉन्ड हो, डबल बॉन्ड हो। सही है। तो मैं आपके साथ हूं इस पॉइंट को लेके। ये किसमें टर्न हो रहा है ओवरऑल देखा जाए तो फिनोल में, लेकिन अगर किसी ने सी एच थ्री लगा दिया तो, तो भी एक एच है, एक एच तो है, दिख रहा है आपको। तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, अल्फा आ नहीं सकता। क्यों नहीं आ सकता, क्योंकि एसपी हाइब्रिडाइज जनरेट होगा। लेकिन अगर किसी ने कोई नालायकी है, अब क्या करे, नहीं करेगा शो, क्योंकि अल्फा आ नहीं सकता और गामा है नहीं, तो ये शो नहीं करेगा। तो बताओ ये नहीं करेगा। समझ में आ रहा है? इस बार के टेस्ट का क्वेश्चन था, याद करो। ये आएगा नहीं, ये आएगा नहीं।